पिछले दो एपिसोड्स में हमने समझने की कोशिश की कि हार्ट अटैक क्या होता है, क्यों होता है और क्यों इसका जो मेडिकल ट्रीटमेंट है उस पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह है। आज हम आपको ऐसे पांच लाइफस्टाइल सूत्र बताने वाले हैं जिससे आपका दिल खुश हो जाएगा, साफ़ हो जाएगा, मजबूत हो जाएगा और बल्कि मैं कहूँ बड़ा भी हो जाएगा। हार्ट अटैक से आपको बहुत अच्छा प्रिवेंशन मिल जाएगा और अगर cardiac ब्लॉकेट्स हैं तो वो भी गायब हो जाएंगे। लेकिन इन सूत्रों की बात करने के पहले मैं कुछ बेसिक्स की बात करना चाहूँगा। दो बेसिक कार्डियोवैस्कुलर पैरामीटर हमें समझ लेने चाहिए और वो हैं बीपी और पल्स। तो पहले बीपी की बात कर लें तो 120 बटे अस्सी, वन ट्वेंटी बाई एटी का बीपी अच्छा माना जाता है, नॉर्मल माना जाता है, 120 सिस्टोलिक और 80 डायस्टोलिक। आ, लेकिन मेरी नज़रिए में अगर इसको थोड़ा और कम रखें, आ, जैसे कि वन टेन बाई सेवेंटी रखें या थोड़ा सा और कम रखें तो ये और भी अच्छा होगा cardiac हेल्थ के हिसाब से। पल्स एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पैरामीटर है cardiac हेल्थ को समझने का और इसकी ब्यूटी ये है कि आप खुद ही निकाल सकते हैं, अपनी कलाई पे उंगलियां रखें दो तीन और सुनना शुरू कर दें, एक मिनट में काउंट कर लें कितना है, बस पल्स पता चल गई। और पल्स अकेले बहुत कुछ कहती है हार्ट हेल्थ के बारे में। देखिए, हार्ट एक पंप है तो इसको बार बार कॉन्ट्रैक्ट होना पड़ता है, एक्सपांड होना पड़ता है आपके पूरे शरीर में ब्लड भेजने के लिए। तो अगर आपका हार्ट मजबूत है और आ, साफ़ है, बड़ा है, तो उसको कम कॉन्ट्रैक्शन करने पड़ेंगे। लेकिन अगर सपोज करिए कि आपका मसल्स वीक हैं हार्ट की और थोड़ा बहुत ब्लॉकेज वगैरह है, तो उसको बार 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 काफ़ी पंप करना पड़ेगा। तो जितनी ज़्यादा आपकी पल्स है वो इंडिकेट करता है कि आपका हार्ट उतना ज़्यादा कंप्रोमाइज्ड है। बहत्तर की वैल्यू नॉर्मल मानी जाती है आ, पल्स की, लेकिन अगर आप इसको साठ पैंसठ के बीच में रखें तो और भी अच्छा है। जो मैराथन वगैरह करते हैं, अच्छे स्पोर्ट्स पर्सन रहते हैं, उनका पल्स रेट तो पचास से कम हो सकता है। तो पल्स को आप खुद चेक करें और इसको समझें। आप पल्स साठ से पैंसठ के बीच में रखना बहुत अच्छा है। तो अब हम लाइफस्टाइल सूत्रों की बात कर लेते हैं। पहला सूत्र है हुलिया। हुलिया मतलब डील डॉल कैसे दिखते हैं। तो इसके बारे में हमें अपना नज़रिया खासा बदलने की ज़रूरत है। पारंपरिक रूप से ऐसा रहा है कि हम थोड़ा मोटा, हट्टा कट्टा, गोरा चिट्टा ये होने को बड़ा अच्छा मानते रहे हैं और मन में ये भाव भी रहा है कि नहीं, थोड़े हम हट्टे कट्टे हों, थोड़े गोरे चिट्टे हों, थोड़े से मोटे हों। लेकिन हार्ट हेल्थ के हिसाब से ये हुलिया एकदम गड़बड़ है।
हार्ट हेल्थ के हिसाब से अगर आपको हुलिया समझना है तो मैं कहूँगा गांधी जी की या विनोबा जी की फ़ोटो लगा लीजिए। और विनोबा जी की भी वो फ़ोटो जिसमें वो उखरू बैठ के टाइपिंग कर रहे हैं, बहुत ही इंस्पायरिंग है। वो आप लगा लीजिए, आपको बड़ा तगड़ा पोस्चर मिल जाएगा, बहुत तगड़ा हुलिया मिल जाएगा। तो हार्ट हेल्थ के लिए बढ़िया हुलिया है कि आप दुबले पतले हों, आपका पेट एकदम सपाट हो, गाल थोड़े से घुसे हुए हों और रंग हल्का सा सांवला हो, ये एक अच्छा हुलिया है। और अगर आप गोरे चिट्टे हैं, थोड़ी सी तोंद निकली है और थोड़े से मोटे हैं, तो आप समझ लीजिए कि आपका 60-70% ब्लॉकेड तो मिलेगा ही मिलेगा हार्ट में। तो ये चीज़ एकदम साफ रहनी है, गाल थोड़े से अंदर को रहने हैं, ये समझ लीजिए। अब दूसरी बात करते हैं हम। आ, दूसरा सूत्र है धूप। हार्ट हेल्थ के मामले में धूप जादू का काम करती है, इसको बस आप समझ लीजिए। तो अगर आपको याद हो, जब मैंने हार्ट अटैक के कारणों की बात की थी तो तीन कारण बताए थे। पहला कारण बताया था आर्टेरियल स्पाज्म, दूसरा बताया था आर्टेरियल कैल्सिफिकेशन और तीसरा बताया था cholesterol प्लाक। धूप तीनों तरीकों से काम करती है। क्या होता है कि जैसे आप धूप में जाते हैं तो धूप एक बहुत पावरफुल एंटी डिप्रेसेंट है, स्ट्रेस ख़त्म कर देती है। तो स्ट्रेस ख़त्म होने से जो cardiac स्पाज्म है, जो आर्टेरियल स्पाज्म है, अचानक से जो आर्टरी सिकुड़ती है, उसकी संभावना एकदम ख़त्म हो जाती है। दूसरा एक बहुत बड़ा जादू जो धूप करती है वो ये करती है कि cholesterol को विटामिन डी में बदल देती है। तो जैसे मैंने बताया था कि अगर आपका विटामिन डी कमज़ोर है तो आपका कैल्शियम हड्डियों से निकल के हार्ट में आ जाएगा, वो कहलाता है आर्टेरियल कैल्सिफिकेशन, और उसके होने से फिर हार्ट अटैक की संभावना बहुत बढ़ जाती है। तो इससे क्या आपको डबल फ़ायदा हो रहा है कि एक तरफ तो cholesterol कम होगा और दूसरी तरफ विटामिन डी बढ़ेगा। तो cholesterol का जो प्लाक अगर है तो वो भी कम होने में मदद करेगा और जो आपका आर्टेरियल कैल्स-, आर्टेरियल कैल्सिफिकेशन है उसको भी रोकेगा। तो ये जो धूप है ये ज़बरदस्त काम करती है, तीनों तरीकों से काम करती है और बहुत ही बढ़िया चीज़ है। धूप लेने का सही तरीका है कि सनबाथ लें। सनबाथ का मतलब है कि करीब करीब पूरे कपड़े उतार के लेट जाएं और वह 15-20 मिनट रोज़ काफ़ी है, दोनों तरफ धूप ले लें। और मान लीजिए कि अगर आप ऐसी जगह पे हैं जहां कपड़े नहीं उतारे जा सकते तो मैं कहूँगा फिर थोड़ा ज़्यादा देर आउटडोर रहें, 2-3 घंटे अगर आप दिन में आउटडोर रहें थोड़े हल्के कपड़ों में तो भी काम हो जाएगा। आ, मेरा तीसरा सूत्र है ऑटोफेजी। ऑटोफेजी एक कमाल की रिसर्च हुई है जिसको कि पिछले 2017 में नोबेल प्राइज़ भी मिला था, जिसमें एक जापानीज साइंटिस्ट को। इसको समझने की बहुत ज़रूरत है। ऑटोफेजी का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है सेल्फ ईटिंग, मतलब खुद को खाना। और एक मोड होता है, जब बॉडी इस मोड में चली जाती है तो वो खुद को खाने लगती है। और खाती क्या है, जितनी शरीर में गड़बड़ चीज़ें हैं, कचरा है, ख़राब चीज़ें हैं, फैट है, इन चीज़ों को खा जाती है वो। और फिर इसी टाइम में वो बहुत बढ़िया बढ़िया चीज़ें बनाती हैं। तो दोनों काम एक साथ होते हैं, कचरा भी ख़त्म होता है और बहुत तेज़ी से रिपेयर होता है।
तो अगर हम ऑटोफेजी मोड में अपनी बॉडी को कुछ टाइम के लिए रखें तो आपके कैसे ही cardiac ब्लॉकेट्स हों वो सारे ब्लॉकेट्स ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि बॉडी को लगेगा यहाँ ब्लॉक करने की ज़रूरत नहीं है, तो वहाँ से वो ब्लॉकेट हटा देगी। दूसरी और दूसरा चमत्कार बॉडी ये भी कर सकती है कि अगर उसे लगे कि नहीं ये ब्लॉकेट नहीं हटाए जा सकते हैं तो रिपेयर मोड में जाएगी, और रिपेयर मोड में वो ये करेगी कि आपकी नई आर्टरी बना देगी। ये काबिलियत भी हमारे शरीर में है, बस ज़रूरत है इसको ऑटोफेजी मोड में डालने की। अब ऑटोफेजी मोड में कैसे जाता है शरीर ये समझिए। तो अगर हम खाना ना खाएं तो दो दिन बाद करीब करीब हमारा शरीर ऑटोफेजी मोड में चला जाता है। तो अगर हम कम से कम तीन दिन का उपवास करें तो हमें एक दिन का ऑटोफेजी मिल सकता है। तो एक बहत्तर घंटे का उपवास हमें करना चाहिए। और अगर आप ऑटोफेजी का ज़्यादा गहरा फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो पाँच, सात या नौ, नौ दिन का भी उपवास किया जा सकता है। एक चेतावनी ये देना चाहूँगा कि अगर आप दवाइयाँ ले रहे हैं तो फिर ये उपवास डॉक्टर की निगरानी में ही करें। अगर दवाइयाँ नहीं ले रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, तो आप कर सकते हैं, कम से कम तीन दिन का तो कर ही सकते हैं, तो तीन दिन से शुरुआत करें। चौथा सूत्र है वर्कआउट। कोई भी इंसान, कोई भी जानवर बगैर काम किए हेल्दी नहीं रह सकता है। हमारी जितनी मसल्स हैं हम उनको जितना इस्तेमाल करें वो उतनी स्ट्रांग होती हैं, और हार्ट भी एक मसल है, तो इसको आप जितना इस्तेमाल करेंगे और जितना थोड़ा हैवीली इस्तेमाल करेंगे तो ये उतना ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगी। तो हमें वर्कआउट की ज़रूरत है। अब यहाँ मैं एक चीज़ समझाना चाहूँगा कि वर्कआउट असली होना चाहिए। जॉगिंग करना हुआ, एक्सरसाइज करना हुआ, जिम जाना हुआ, योगा करना हुआ, ये असली वर्कआउट नहीं है। वर्कआउट का मतलब ये होता है कि उसमें से कुछ काम निकल के आना चाहिए। वर्कआउट काम ना निकले तब तक फिर वो वर्कआउट किस का, किस बात का। तो हमें कुछ असली काम करना चाहिए। और मैंने असली काम क्या हो सकता है, ख़ासतौर से शहरी लोगों को ये सोचने में कम से कम दो तीन साल लगाए हैं। गांव वाले लोग तो काम कर सकते हैं, उनके पास कई रहते हैं, वो खेत में जाके कुछ काम कर लेंगे और अच्छा वर्कआउट हो जाता है। लेकिन शहरों में बड़ी समस्या है वर्कआउट की। और दो तीन साल की रिसर्च के बाद हमें आ, मुझे खुद अपने ऊपर एक्सपेरिमेंट करने पे ये पता चला है कि झाड़ू पोंछा करने से बेहतर कोई वर्कआउट नहीं है शहर में। तो झाड़ू पोंछा करें, अपने घर का झाड़ू पोंछा आप एक डेढ़ घंटे कर लीजिए, फर्स्ट क्लास हो जाएगी आपकी cardiac हेल्थ, पूरी बॉडी टोन अप हो जाएगी। अब मान लीजिए आपके घर में लोग ज़्यादा हैं, cardiac पेशेंट्स भी ज़्यादा हैं और अगर जगह कम है, तो मैं कहूँगा कि सर, शर्माएं नहीं, संकोच नहीं करें, पड़ोसियों के घर में जाके करें। इससे आपकी बॉडी भी सुधरेगी, आपके रिश्ते भी सुधरेंगे, आपका दिल भी बड़ा होगा। और जो पांचवा सूत्र है, आखिरी सूत्र है, जिसका हो सकता है आप इंतज़ार कर रहे होंगे, वो है कि डाइट के खाना क्या खाएं।
तो खाना खाने के बारे में मैं एक जिक्र तो पहले ही कर चुका हूँ, जबकि मैंने हार्ट अटैक के कारणों को बताया था। तो जो हार्ट अटैक और जो cholesterol प्लाक का जो मेन कारण है वो है इन्फ्लेमेटरी फूड। तो हमें इन्फ्लेमेटरी फूड से बचना है। इनको मैं दोबारा बता देता हूँ। तो इन्फ्लेमेटरी फूड में नंबर वन पे आती है शक्कर, और जब भी मैं शक्कर की बात करता हूँ तो उसमें गुड़ और शहद शामिल रहती है। दूसरा, गेहूं भी इन्फ्लेमेटरी होता है, तो गेहूं को भी हमें थोड़ा कम कर देना चाहिए। और तीसरा इन्फ्लेमेटरी फूड दूध है, दूध को भी हम थोड़ा कम कर लें। और चौथा तेल, ख़ास तौर से सोयाबीन का तेल, इसको हम बंद कर दें खाना। और एक और इन्फ्लेमेटरी सिचुएशन तैयार होती है जब आप तेल को हाई टेम्परेचर पे ले जाते हैं, कढ़ाई में गर्म करते हैं, किसी भी चीज़ को डीप फ्राई करते हैं, मान लीजिए समोसे बनाते हैं, कचौरियाँ बनाते हैं, जलेबियाँ बनाते हैं, ऐसा कुछ काम करते हैं। तो एक और सलाह मैं ये देना चाहूँगा कि अगर आप बढ़िया हार्ट हेल्थ चाहते हैं तो अपने घर से कढ़ाई निकाल दीजिए। कभी भी तेल को हाई टेम्परेचर पे मत ले जाइए, ये फिर बहुत ज़्यादा ऑक्सीडाइजिंग हो जाता है, इन्फ्लेमेटरी भी हो जाता है और कार्सिनोजेनिक भी हो जाता है। ठंडा तेल कोई दिक्कत नहीं करेगा, लेकिन तेल गर्म किया हुआ बहुत दिक्कत करने वाला है, तो कढ़ाई को घर से निकाल दीजिए। तो आ, आप तीनों एपिसोड ये देख चुके होंगे, अगर नहीं देख चुके हैं तो पुराने दो भी देख लें और हम इस बात को समझ लें कि ये जो हार्ट हेल्थ है ये कितनी बड़ी प्रॉब्लम है। हिंदुस्तान में करीब 10 करोड़ हार्ट हार्ट के पेशेंट्स हैं। हिंदुस्तान दुनिया में नंबर वन पे है हार्ट अटैक के मामलों में है। हमें ऐसे चीज़ों में नंबर वन पे जाने की ज़रूरत नहीं है। और हमने ये भी समझ लिया है कि जो दवाइयाँ हैं और जो cardiac सर्जरी वगैरह उससे कितनी प्रॉब्लम है। तो मैंने जो पांच सूत्र आपको बताए हैं, पहला ये कि ज़रा हम हुलिया को ठीक से समझें, हमें गोरेपन और तोंद से और थोड़े मोटापे से अपना मोह ख़त्म करने की ज़रूरत है। दूसरी चीज़ ये है कि हम धूप का महत्व समझें, उससे बहुत चीज़ें होने वाली हैं। तीसरी चीज़, थोड़ा हम ऑटोफेजी को एक्सपीरियंस करें, तीन दिन के उपवास से ही शुरू करें, लंबा ना करें अगर आप अभी तो। और चौथी चीज़ ये है कि वर्कआउट हम ऐसा करें जिसमें वाकई कुछ काम होता है, इससे ही दिल में संतुष्टि मिलती है। और आखिरी काम ये है कि हम अपना फूड भी ऐसा लें जो कम इन्फ्लेमेटरी हो, तो हमारी जो हार्ट हेल्थ है वो बढ़िया बनी रहेगी।